इतने बड़े महापुरुष थे रूप गोस्वामी, गौरांग महाप्रभु के अनुयायी। उन्होंने ग्रंथ लिखा है, भक्ति रसामृत सिंधु, एक टॉप का ग्रंथ। तो जीव गोस्वामी वृंदावन गए विरक्त हो करके, और उन्होंने भक्ति रसामृत सिंधु का अध्ययन किया और गुरु रूप में माना रूप गोस्वामी को। चारों वेद के विद्वान थे जीव गोस्वामी भी। तो एक बहुत बड़े विद्वान वृंदावन पहुंचे भट्ट जी, उन्होंने गलती निकाल दी भक्ति रसामृत सिंधु में। जीव गोस्वामी को क्रोध आया और वो भिड़ गए उससे। बिना खाए पिए सारा दिन जमुना के किनारे लड़ते रहे और भट्ट को हरा दिया। और भट्ट ने मान लिया, हाँ गलत नहीं है, ठीक। और आकर जीव गोस्वामी ने रूप गोस्वामी से कहा कि गुरुजी ऐसा ऐसा मामला था, मैंने है परास्त कर दिया उसको। तो पहले तो मुस्कुराए रूप गोस्वामी, उसके बाद कहा निकल जा वृंदावन से, मेरे सामने मत आना आज से कभी। हो, अरे क्या हुआ, कौन सी गलती की? अरे गुरु के वाक्य में गलती निकाला उसने तो उस पर हमको दुख हुआ, ठीक है हुआ। हे गुरुजी क्या कह रहे हैं? क्रोधोर ऊपर क्रोध न हईल तोमार, ते कारणे तोर मुख न देखबार। तूने क्रोध पे क्रोध नहीं किया, इसलिए मैं तेरा मुंह नहीं देखना चाहता, चला जा वृंदावन से। उस बेचारे विद्वान ब्राह्मण को दुखी किया, क्या मिला तुझको? ये सब अभ्यास करके हमको दीन, अरे यही तो पहला शब्द है महाप्रभु जी का, तृणादपि सुनीचेन, तृण से बढ़कर दीन भाव लाओ, सबसे नीचे मानो अपने को। मैं भी कुछ हूं, अरे क्या कुछ हो तुम। <laughs> मैं आप लोगों से आशा करता हूँ कि मेरी बात पर ध्यान देंगे और अभ्यास करेंगे। धन्यवाद।